हेलो फ्रेंड्स, हमारे मेरठ किचन में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए एक नई रेसिपी लेकर आए हैं, इमली की खट्टी मीठी चटनी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक करें, साथ ही फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और हमारे चैनल पर आप फर्स्ट टाइम आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकॉन को प्रेस करें जिससे नए वीडियो के अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचते रहें। तो चलिए imli ki Chatni बनाना शुरू करते हैं। Imli ki Chatni बनाने के लिए हमने सौ ग्राम इमली ली थी, जिसको हमने चार पाँच घंटे के लिए पानी में भिगो दिया था। फिर हमने उस इमली का पल्प निकाल लिया है। अब हम इससे चटनी बनाएंगे। सबसे पहले हम गैस के ऊपर कढ़ाई रख देंगे। अब हम इसमें डालेंगे इमली का पल्प। हमने सौ ग्राम इमली ली थी तो हम इसमें अब डालेंगे दो सौ ग्राम चीनी। आप चाहें तो इसमें गुड़ का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे वन स्पून नमक, टू टेबल स्पून धनिया पाउडर, वन स्पून लाल मिर्च पाउडर, वन स्पून भुना जीरा पाउडर और साथ में वन स्पून गरम मसाला। अब हम सबको एक साथ मिक्स कर देंगे और इसको धीरे-धीरे पकने देंगे। हमें फ्लेम को मीडियम ही रखना है। इसी तरह से हम इसको बीच-बीच में चलाते रहेंगे। चटनी को हम इसी तरह से धीरे-धीरे पकने देंगे। देखिए हमारी चीनी इसमें अब घुल चुकी है। हमें चटनी को इसी तरह से चलाते हुए दस मिनट तक पका लेना है। दस मिनट हो चुके हैं तो चलिए अब हम चटनी को चेक करते हैं। ये देखिए हमारी चटनी पक चुकी है। अब हमें इसे और पकाने की ज़रूरत नहीं है। अब हम यहाँ पर फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और चटनी को ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब चटनी ठंडी हो जाएगी तब आप उसे ठंडा करने के बाद किसी भी कांच की बॉटल में करके फ्रिज में वन मंथ के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। यह ख़राब नहीं होती है। आप इस चटनी को गोलगप्पे के साथ या किसी भी चाट के साथ यूज़ कर सकते हैं। यह चटनी खाने में बहुत टेस्टी लगती है। आप हमारी इस रेसिपी को ट्राई करें और हमें बताएं कि आपको यह कैसी लगी। इसी के साथ आप सभी को राधे राधे।